किसी भी टेपर वाले कंपोनेंट पर thread कैसे क्रिएट करते हैं उसके बारे में आज जानेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे कॉन टाइप कंपोनेंट क्रिएट किया है। अब मुझे यहाँ पे thread क्रिएट करने हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले बॉटम फेस को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे कन्वर्ट एंटिटी कर देना है। तो इस तरह से यहाँ पे एक सर्कल क्रिएट हो जाएगा। सर्कल क्रिएट करने के बाद यहाँ पर यहाँ पे आपको फीचर में जाना है। फीचर में जाने के बाद कर्व वाले ड्रॉप डाउन में जाना है और यहाँ पे हेलिक्स एंड स्पाइरल वाले फीचर को एक्टिवेट करना है। अब यहाँ पे यहाँ पे देखिए पिच एंड रेवोल्यूशन इसे सिलेक्ट करना है और यहाँ पे कांस्टेंट पिच और वेरिएबल पिच, इन दोनों में से हमें ये नीचे वाला सिलेक्ट करना है वेरिएबल पिच, क्योंकि ये वेरिएबल thread यहाँ पे हमें क्रिएट करने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पे टेपर इसकी, इसका डायमीटर टेपर है इसलिए। तो यहाँ पे हमने ऊपर वाला जो छोटा डायमीटर वो 20 mm और नीचे वाला ये बड़ा वाला इसका डायमीटर है 60 mm और इसकी लेंथ, टोटल लेंथ है 100 mm। तो देखिए यहाँ पे इस तरह का एक बॉक्स ओपन हो गया है। तो फर्स्ट वाले कॉलम में हमें यहाँ पे पिच टाइप करनी है, तो मैं यहाँ पे 4 mm पिच टाइप कर रहा हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग जो आपको thread की पिच चाहिए वो यहाँ पे टाइप करनी है। यहाँ पे ज़ीरो रखना है, हाइट भी ज़ीरो है और यहाँ पे इसका बड़ा वाला डायमीटर 60 mm है जो यहाँ पे ऑलरेडी टाइप किया हुआ है। अब सेकंड वाले कॉलम में क्या करना है आपको, फिर से इसकी पिच टाइप करनी है 4 mm और यहाँ पे इसके रेवोल्यूशन लिखने हैं। तो रेवोल्यूशन कितना होगा, 100 mm इसकी लेंथ है, तो 4 mm की पिच है और 4 mm इसमें डिवाइड कर देना है 100 में, तो यहाँ पे कितने आएंगे 25। तो हम यहाँ पे 25.5, क्योंकि 100 mm से थोड़ा ऊपर ही हमें चाहिए, तो यहाँ पे 25.5 की जगह हम 25, 20 पॉइंट, 25.1 कर देते हैं। और यहाँ पे इसका ये देखिए यहाँ पे लेंथ यहाँ पे इसकी आ गई है 100.4 mm। अब यहाँ पे छोटा वाला जो डायमीटर था 20 mm वो यहाँ पे टाइप करना है। देखिए इस तरह से इसका शेप कॉन टाइप में यहाँ पे स्वेट सेट हो गया है। अब हमें यहाँ पे इसका एंगल सेट कर देना है 90 डिग्री। आप अपने अकॉर्डिंग जितना भी टेपर एंगल आप रखना चाहते हैं उस हिसाब से यहाँ पे टाइप कर देना है और ओके कर देना है। अब हम इसके डायमीटर पर thread अप्लाई करेंगे। तो thread अप्लाई करने के लिए हमें एक प्रोफाइल क्रिएट करनी पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पे प्रोफाइल क्रिएट कर दी है। देखिए यहाँ पे मुझे ट्रायंगल शेप में यहाँ पे thread चाहिए, तो मैंने यहाँ पे ट्रायंगल क्रिएट करने के बाद एक सेंटर लाइन सेंटर लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर दी है, क्योंकि ये देखिए यहाँ पे ट्रायंगल इतना ही रहेगा, इससे जो एक्स्ट्रा स्केच है वो इस टेपर वाली लाइन से बाहर रखना है हमें, तभी यहाँ पे thread कट हो, होंगे। अब हमें यहाँ पे देखिए मैंने साइज 3.8 अप्लाई की है, क्योंकि हमारे thread 4 एम एम पिच के है, तो उससे 2 पॉइंट डाउन में आपको thread इसकी, इसके डायमेंशन रखना पड़ेगा। इसका डायमेंशन आपको 4 एम एम से कम रखना पड़ेगा, जितना भी आपकी पिच है उससे 2 या 1 पॉइंट कम रखना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे सिंपली इस पॉइंट को सिलेक्ट करते हैं और कंट्रोल की को होल्ड कर, होल्ड करना है और फिर इस पाथ को सिलेक्ट करना है, मेक रिलेशन पियर्स कर देना है और ओके करना है। फिर यहाँ पे एग्जिट कर देना है। एग्जिट करने के बाद आपको फीचर में जाना है और यहाँ पे स्विफ्ट कट एक्टिवेट करना है। स्विफ्ट कट एक्टिवेट करेंगे तो यहाँ फर्स्ट वाले, फर्स्ट वाले कॉलम में ये देखिए प्रोफाइल सिलेक्ट हो गई है। अब सेकंड वाले में ये पाथ सिलेक्ट करना है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे thread अप्लाई हो गए हैं और यहाँ पे ओके कर देना है। देखिए यहाँ पे ये thread हमें, हम, हमने यहाँ पे thread क्रिएट कर दी है। अब इस हेलिक्स वाले फीचर को हाइड कर देना है। तो आप अपने अकॉर्डिंग अपने किसी भी कंपोनेंट पर टेपर thread किस तरह से क्रिएट करेंगे वो इस तरह से आप कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही कंटेंट के लिए मालवीया कैड को फॉलो कीजिए।